हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरी Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए लेके आए हैं घर की ही रसोई की चीज़ से जितना चाहें उतना वजन कम कर सकते हैं, साथ में आप बॉडी की एनर्जी भी पा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक चीज़ है। और वज़न से सभी लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, बॉडी के अंदर बहुत सारी बीमारियां भी हो जाती हैं मोटापा के कारण, क्योंकि मोटापा होने के बाद में शरीर में बहुत सारी ऐसी बीमारियां हो जाती हैं, शुगर, डायबिटीज़ जैसी और भी बहुत सारी परेशानी हो जाती हैं। तो घर की ही रसोई की एक ऐसी चीज़ से आप बिल्कुल मोम की तरह मोटापा को ख़त्म कर सकते हैं, वो भी बहुत ही स्पीड से। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने लिया है मूंग। मूंग सभी को पता है कि हमारे शरीर के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मूंग बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है मूंग के मूंग के अंदर, बट इसका खाने का कौन सा तरीका सही है, इस तरीके से हमें खाना चाहिए weight loss के लिए, तो वो तरीका हम बताएंगे कि कितना जल्दी कितना स्पीड से आपका weight कम होता है मूंग को खाने से। आप मूंग को भिगो करके भी खा सकते हैं, मूंग का सूप बना करके भी खा सकते हैं, दाल में भी खा सकते हैं। बट आज आपको हम थोड़ा अलग तरीके से बताएंगे कि weight loss के लिए आप मूंग को किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही इजी तरीके से, और जितना चाहे उतना मोटापा इससे आप ख़त्म कर सकते हैं। तो हरे मूंग देख सकते हैं, मैंने साबुत वाले मूंग लिए हैं, मैंने दाल नहीं ली है। आप चाहें तो अगर आपके पास में साबुत वाले मूंग नहीं है तो आप दाल का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है बिल्कुल हरे वाले साबुत, जो देसी वाले मूंग होते हैं ना, वो वाले मूंग लिया है। तो यहाँ पे मैंने लिया है देख सकते हैं ग्राइंडर, जो मिक्सी का जार होता है वो। तो हम weight के लिए बना रहे हैं कि आप weight loss करने के लिए किस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसको हम दो से तीन मुट्ठी इसमें डालते हैं और साथ में weight के साथ साथ में आपकी बॉडी में भी एनर्जी बनी रहेगी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन में प्रोटीन भरपूर मात्रा से पाया जाता है मूंग के अंदर। तो आपकी बॉडी में एनर्जी भी रहेगी, बहुत सारी बीमारियां से भी आप छुटकारा पा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार मुट्ठी इसमें डाल दी है। तो अब इसको हमें पीसना है दोस्तों। और यहाँ पे मैंने लिया एक भगोनी, तो उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दलिया। यहाँ पे इसको गेहूं का दलिया बोल सकते हैं, क्योंकि ये भी हमारा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो इसको हम सेकना है। घी का मैंने इसमें इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि हम weight loss करने के लिए बना रहे हैं तो घी में fat होता है, तो इसीलिए घी का इस्तेमाल नहीं किया है मैंने इसके अंदर। तो इसको भी हल्का सा सेक लेते हैं, क्योंकि जो गेहूं का दलिया होता है उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि इससे खाने का जो डाइजेशन सिस्टम है वो बहुत ही अच्छे से अच्छे से पच जाता है। हमारा जो खाना पीना है बहुत ही अच्छा रहता है और हमारे शरीर के लिए भी हल्का भोजन माना जाता है कि ये बहुत ही हल्का भोजन होता है आपकी बॉडी के लिए, और साथ में आपका weight ख़त्म करने के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये।
तो इसी तरीके से हमें इसको सेकना है। दो से तीन मिनट का वक्त लग जाएगा सेकने में। तो इसका हल्का हल्का कलर चेंज होने लगा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो से तीन मिनट का वक्त लग रहा है इसमें सेकने में। तो गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है। तो इस तरीके से हम इसको सेक लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा दलिया था अच्छे से सीख चुका है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि कलर चेंज हो चुका है इसका। तो दलिया हमारा सीख कर के तैयार हो चुका है। तो जो मैंने दाल पीसी थी वो भी मैंने इसके अंदर डाल दी है, क्योंकि ये बिल्कुल बारीक पाउडर हो चुका था दाल का। तो हमें इसको बिल्कुल लिक्विड में रखना है, हमें गाढ़ा नहीं करना है, जैसे खिचड़ी की जैसे नहीं बनाना है, इसको लिक्विड टाइप का रखना है, थोड़ा पतला रखना है। तो अब दोनों चीज़ों को ही अच्छे से पका लेते हैं। दोनों चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है इन दोनों में ही। साथ में ही weight के साथ साथ में आपकी बॉडी भी स्ट्रांग रहेगी, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी इससे, और भी आपकी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे इसको खाने के बाद में। तो अब इसको हम 10 मिनट का वक्त में पका लेंगे। हल्दी पाउडर डाला है मैंने आधी चम्मच, क्योंकि इससे अच्छा कलर आ जाएगा, और थोड़ा नमक डाला है। हल्दी भी, कच्ची हल्दी भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छी रहती है, क्योंकि इससे इम्यूनिटी भी बहुत ही स्ट्रांग होती है और weight भी लॉस होता है इससे। तो यहाँ पे देख सकते हैं गर्म हो चुका है, और अगर आपको थोड़ा सा ही गाढ़ा लग रहा है तो आप और भी पानी डाल सकते हैं, क्योंकि इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है। मैंने पहले बताया था कि इसको थोड़ा लिक्विड ही रखेंगे। तो जैसे दाल होती है ना, उस टाइप की भी इसको रख सकते हैं, जैसे पीने टाइप का भी अगर, पर इसको बट ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है। तो ये पक चुका है, देख सकते हैं अच्छी तरीके से, और 10 मिनट का वक्त हो चुका था इसको पकने में। तो दोस्तों ये बच्चों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है, और आप weight loss से परेशान हैं तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है। दिन में आप इसको दो से तीन बार खा सकते हैं। अगर आप ये चीज़ खा रहे हैं तो रोटी का यूज नहीं भी करेंगे तब भी चलेगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। आपकी बॉडी को जो चाहिए वो मिल जाएगा इन दोनों चीज़ों से ही। आपकी बॉडी में एनर्जी भी रहेगी। और देख सकते हैं मैंने जैसे दाल बनाते हैं ना, इतना पतला मैंने बना लिया है, क्योंकि ये थोड़ा लिक्विड में रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो यह बहुत ही अच्छे से मैंने इसको धीमी धीमी गैस पे ही पकाया है, बहुत ही अच्छे से पक चुका है ये। तो अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सर्व करने के लिए लिया है कटोरा, तो इसमें मैंने गर्मा गर्म को डाल दिया है। तो आप पूरे दिन भर में इतना बना करके खा सकते हैं। तो आप weight से भी परेशान है तो weight भी आपका ठीक रहेगा और बहुत ही स्पीड से जैसे मोम की तरह पिघल जाएगा इससे weight. और दोस्तों आपकी बॉडी में भी प्रोटीन मिलेगा। और दोस्तों इसमें आप अगर मीठा खाना चाहते हैं तो आप गुड़ का यूज़ कर सकते हैं। गुड़ भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, इससे भी बहुत ही स्पीड से weight ख़त्म होता है और बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है गुड़ के अंदर। तो दोस्तों आपको तीन टाइम खाना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। थैंक।